हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे आप लोग? Welcome to the official channel of study UT education dedicate to mechanical engineering department. मेरे से अभी एक लड़का क्वेश्चन पूछ रहा था, कॉल किया था, तो वो पूछ रहा था सर हम लोग कैसे पढ़ेंगे जब ज़्यादा सब्जेक्ट हो जाता है तो जो पिछला वाला चीज़ है वो भूल जाता है। देखो करो क्या, पहले मैं ये बता देता हूँ कि होता क्या है कि लड़का क्या करता है कि मान लो आप पहले कोई भी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हो, दो तीन सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, जैसे थर्मो पढ़ रहे हो, ठीक है, और आप प्रोडक्शन पढ़ रहे हो, इसको आप पढ़ रहे हो, कंप्लीट थ्योरी देख रहे हो, आप थ्योरी भी लिख रहे हो, एमसीक्यू सॉल्यूशन भी कर रहे हो, और जब ये दोनों कंप्लीट हो जाता है then आप दूसरे सब्जेक्ट में जाते हो। जैसे इसके बाद आप लगाएंगे सोम लगाएंगे, टॉम लगा रहे हैं, थर, ठीक है, टॉम लगा रहे हैं। जब सोम और टॉम लगा रहे हैं तो अब क्या होता है, आप इस सब्जेक्ट को भूल ही जाते हो। ऐसा मत करो, इस सब्जेक्ट को भूलो नहीं। आपको अगर दिन में इसको चार घंटा से लेकर पाँच घंटा पढ़ रहे हो तो आप इसको एक घंटा ही निकालो, वन आवर ही निकालो, लेकिन वन आवर निकाल के आपको क्या करना, थोड़ा रिवीजन कर लेना है। एटलीस्ट एमसीक्यू सोल्यूशन जरूर लगा लेना है। एमसीक्यू सोल्यूशन आप सौ लगा लो, एक सौ क्वेश्चन लगा लो थर्मो का, एक सौ लगा लो प्रोडक्शन का। अगर एक सौ ज़्यादा हो जा रहा तो पचास पचास करके सौ लगा लो, लेकिन लगाओ। इससे क्या होता है, अगर आप जो सौ क्वेश्चन लगाओगे उस पर आप जैसे क्वेश्चन नहीं सकोगे तो आप थ्योरी देखोगे तो क्या होगा, थोड़ा बहुत आपको रिवीजन होते रहेगा। तो इस तरीके से आपको क्या होगा, स्ट्रेस भी लोड कम होगा और आप नया सब्जेक्ट भी पढ़ पाओगे और पुराना सब्जेक्ट को भूलोगे भी नहीं, ठीक है। तो ये इस ट्रिक को यूज़ करना ये सभी बच्चों के लिए है। मुझे लगा कि ये काफ़ी बच्चे हमसे पूछते हैं तो मुझे लगा ये मैं चीज़ बता दूंगा। और कोई अगर दिक्कत होता तो आप लोग व्हाट्सअप तो कर ही लेते हो, नीचे व्हाट्सअप ग्रुप दिया गया है, व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर देना। कोई दिक्कत होगा तो वहाँ से मतलब इंडिया में जितने भी इंपॉर्टेंट आपके जो भी J E S S C J या फिर R R B J state level का जे या फिर आपका इसरो डी आर डी ओ का जे ए का तैयारी करा, सभी बच्चे उसमें ग्रुप में जुड़े हुए हैं। तो आप व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे कोई डाउट होता है तो सभी बच्चे वहाँ पे आप क्वेश्चन डाउट वगैरह पूछना, बहुत कोई हेल्प करता है। अगर जहाँ दिक्कत होता है आप मेरे से भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। एंड टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी है because वहाँ पे वीडियो का लिंक मिल जाता है, पीडीएफ वगैरह मिल जाता है, क्विज मिल जाता है, नोटिफिकेशन वगैरह कुछ डालना रहता है, सारा चीज़ मैं वहीं पे डालता हूँ, तो वो सारा चीज़ भी आपको मिल जाएगा। वैसे अभी हम लोग क्या देख रहे थे, All STATE LEVEL AJ का Master Course चल रहा है हम लोग का, ठीक है। इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करो एंड आप जेई का प्रिपरेशन करो या फिर ए का कर रहे हो तो उसके लिए आपका Master Course चल रहा है। ये जो डिजाइन किया गया है आपके प्रीवियस ईयर का पेपर को देखते हुए एंड जो सिलेबस होता है सिलेबस पे और प्रीवियस ईयर का पेपर को देखते हुए इसको डिजाइन किया गया है। जितने भी स्टेट में आपका जो नोटिफिकेशन आता है उसका हम लोग सिलेबस देखें, लेवल है सबका सिमिलर होता है, तो उसको कंपाइलेशन करके एक Master Course बनाया गया। और यहाँ पे हम लोग थ्योरी और आपका एमसीक्यू दोनों लाते हैं। यानी कि सबसे पहले हम लोग वीडियो लेक्चर लाएंगे मैकेनिकल में जितने भी सब्जेक्ट हैं, जब ये जैसे कि अभी हम लोग का चल रहा Production Engineering, तो जैसे आप सबसे पहले हम लोग लाते हैं थ्योरी लेक्चर वाइज में बहुत अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन किया जाता है, और उसके बाद हम लोग लगाते हैं एमसीक्यू सॉल्यूशन जिसमें प्रीवियस का पेपर भी रहता है। एंड इसके अलावा हम लोग का SSC JE का भी सिलेबस चल रहा है कंप्लीट आपका Master Course, and RRB JE का भी सिलेबस चल रहा है। तो आप चाहो तो इसको भी देख सकते हो। ये इसका भी दोनों का सिलेबस अलग अलग होता है, इसलिए हम तीनों का अलग बनाए, SSC JE का अलग कोर्स, RRB JE का अलग course and STATE LEVEL JE का अलग कोर्स। तो आप सब देख सकते हो। इसका अलावा न्यूमेरिकल सेशन भी चल रहा है एंड Top Important Question भी कराते हैं, प्रीवियस ईयर का पेपर भी कराते हैं। तो प्लेलिस्ट में जाइए, सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। चलिए आज के क्लास को हम लोग बढ़ते हैं आगे। हम लोग अभी चल रहा है Production Engineering और हम लोग का आज का क्लास जो हो जाएगा that is your thirteenth lecture, ये हो जाएगा आपका तेरहवां लेक्चर।
इससे पहले आपका ट्वेल्थ लेक्चर आ चुका है, अगर आप नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाके आप देख लीजिएगा या फिर प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम लोग लगाएंगे एमसीक्यू सॉल्यूशन। क्या लगाने वाले हम लोग? MCQ solution. एंड देखो जस्ट मैंने अभी आपसे कहा कि ये आपका कितना लेक्चर है, तेरहवां लेक्चर है। लेकिन अगर हम लोग एमसीक्यू सॉल्यूशन का बात करेंगे प्रोडक्शन का, तो नाइन्थ लेक्चर है। It means आज हम लोग नाइन्थ लेके नाइन्टी क्वेश्चन हो जाएगा प्रोडक्शन का। इससे पहले आपको एटीन्थ क्वेश्चन मतलब अस्सी क्वेश्चन आ चुका है, एट्टी क्वेश्चन हम लोग बना चुके हैं, ठीक है। एट्टी क्वेश्चन हम लोग सॉल्यूशन कर दिए हैं। तो चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले क्वेश्चन, अच्छा उससे पहले सर आज का टॉपिक किस टॉपिक से आज हम लोग का क्वेश्चन रहेगा वो मैं बता देता हूँ। तो आज भी रहेगा सेम जो पिछला था, पिछला था किसमें मेरा पहला हम लोग टॉपिक जो था that is called your cutting fluid से था, कटिंग फ्लूइड से था, एंड दूसरा था मेरा टूल लाइफ से था, यही था ना, ठीक है। तो टूल लाइफ से ही क्वेश्चन रहेगा और कटिंग फ्लूइड से रिलेटेड आपको रहेगा। ये मैं इसलिए बताता हूँ कि अगर आप कभी भी नेक्स्ट बार वीडियो देखते हो तो पहले इन दोनों का टॉपिक का थ्योरी पढ़ लेना, देन यहाँ पे एमसीक्यू आना आपके लिए थोड़ा ईजी रहेगा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा देखते हैं। The tool life in case of continuous cutting is much better than intermittent cutting. क्या यहाँ पे बोल रहा कि बताओ, जब हम लोग कटिंग करते हैं, कंटिन्यूअस चिप को कटिंग करते हैं, ठीक है, कंटिन्यूअस मेरा निकलता है चिप, या फिर कंटिन्यूअस कटिंग करते हैं, लगातार कटिंग करते जा रहे हैं, क्या वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, मच बेटर देन हो जाता है इंटरमीडिएट कटिंग, यानी कि बीच बीच में रुक रुक के कट कर रहे हैं। तो बिल्कुल सही, टूल लाइफ उससे मेरा ज़्यादा बढ़ता है, ये एग्री करते हैं। क्योंकि होता क्या है कि मान लो आप कंटिन्यूस कटिंग करो, तो जब कंटिन्यूस कटिंग करो तो मेरा जो कटिंग टूल रहता है वो मेरा एक त-, एक बार से कटिंग एज में कट करते हुए जाता है। लेकिन आप बार बार रुक रुक के अगर कटिंग करो, इंटरमीडिएट कटिंग करो, तो टूल जो, टूल का जो एज रहता है, धार रहता है, वो खत्म होते जाता है, तो टूल लाइफ उसमें घट जाता है। तो ये बिल्कुल सही बोल रहा है। नेक्स्ट भी इसी तरह का क्वेश्चन आपसे बोला है कि बताइए जो ग्रेन साइज होता है is smaller, if the grain size is smaller then the tool life is better, agree और डिसएग्री। बताइए अगर मेरा ग्रेन साइज छोटा छोटा निकलेगा, यानी कि कहने का मतलब क्या है, जो भी मटेरियल बना रहता है उसका ग्रेन साइज रहता है, तो ग्रेन साइज मान लो एक पतला पतला छोटा छोटा, मतलब पतला पतला बोल रहे हैं, आई मीन बहुत ही, अ, आपका छोटा छोटा ग्रेन साइज से मिलके बना हुआ एक वर्क पीस, इसको हमको क्या करना है, कटिंग करना है with the help of cutting tool, cutting tool से इसको कटिंग करना है। या फिर दूसरा एक मटेरियल ले लो, ये भी आपका वर्क पीस है, ये कोई वर्क पीस है और, और ये भी आपका कोई वर्क पीस है, इसका जो ग्रेन साइज है काफ़ी बड़ा बड़ा है ग्रेन साइज। तो यहाँ बोला कि बताइए अगर मेरा स्मॉल रहेगा तो उसका टूल लाइफ जब कट करेगा तो टूल लाइफ मेरा बेटर होगा, यानी कि ईजी होगा कटने में और नहीं। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे यहाँ पे डिसएग्री, क्या करेंगे, डिसएग्री। इट मीन्स क्या है कि अगर मेरा ग्रेन साइज यहाँ पे बोलता लार्जर, अगर मेरा लार्जर रहता, बड़ा रहता, तब मेरा टूल लाइफ काफ़ी अच्छा होता है। बात समझ में आया? ये चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। तो टू अगर ग्रेन साइज मेरा लार्जर रहता है तो कट करने में काफ़ी ईजी होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, देखो बात यह है कि अगर मेरा ग्रेन साइज एकदम छोटा छोटा है, मतलब छोटा छोटा है, स्मॉल स्मॉल है, तो इसको कट करने में इसलिए दिक्कत होता है क्योंकि इंटरमोलिकुलर फोर्स जो होता है आपस में काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। ये समझ लो इसी तरह से जैसे सॉलिड का बात करेंगे हम लोग, लिक्विड का बात करेंगे, एंड हम लोग गैस का बात करेंगे। आप क्या देखते हो सॉलिड में कैसा रहता है? आप बोलेंगे सर सॉलिड में जो पार्टिकल्स रहता है वो एकदम सामने सामने रहता है पार्टिकल सब, यानी इंटरमोलिकुलर फोर्स जो रहता है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है। अगर मैं बात करूँगा लिक्विड का तो लिक्विड का थोड़ा थोड़ा दूर रहता है, इस तरह का थोड़ा थोड़ा दूर रहता है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा दूर रहता है। अगर बात करेंगे गैस का तो गैस में काफ़ी दूर रहता है, काफ़ी दूर रहता है। इसलिए तो होता है कि मेरा सॉलिड को ब्रेक करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है, लिक्विड को थोड़ा ईजी हो जाता है, गैस तो पूरी तरह से अपने फैल लेने लगता है। तो उसी तरह यहीं पे भी उसी से रिलेट करके अगर आप बनाओगे तो आपको फट से समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे क्या बोलने का ट्राई कर रहा है। वही चीज़ यहाँ पे बोल रहा है कि मेरा अगर स्मॉलर रहेगा, ग्रेन साइज क्या रहेगा, स्मॉलर रहेगा, मतलब समझ लो सॉलिड का बात कर रहा है, तो सॉलिड में तो क्या उसको तोड़ना आसान होगा? नहीं। तो अगर मैं बोल रहा कि ग्रेन साइज स्मॉलर तो टूल लाइफ, तो टूल लाइफ से रिलेटेड है अच्छी तरह से अगर कट करेगा इजीली, इजीली अगर कट करेगा तो टूल लाइफ ज़्यादा होगा। अगर मेरा ग्रेन साइज स्मॉलर है, मतलब बहुत टाइट पैक्ड है, यानी कि कट करने में हैवी लगेगा, टाइम लगेगा, इट मीन्स टूल लाइफ क्या होगा, घट जाएगा, तो बेटर यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है, समझ आया कि नहीं? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका डिसएग्री, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है। ओके, अच्छा ये भी चीज़ जान लो ना कि इस एक टर्म को बोला जाता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे बोलेंगे सर अगर मेरा ग्रेन साइज ज़्यादा रहता तो, ठीक है, एक टर्म को मैं बता रहा हूँ, ध्यान देना, ठीक है, क्या मैं बोल रहा हूँ, वन मिनट रेड से मैं लिखता हूँ। अगर हम लोग sir grain size, grain size जो है वो लार्ज लेंगे, तो लार्ज लेने से मेरा एम आर आर, ये टर्म को कभी कभी यूज़ करता है, एम आर आर जो होता है वो मेरा बढ़ जाता है। अब बोलेंगे सर एम आर आर क्या है, एम फोर हो जाएगा आपका मटेरियल, आर फोर हो जाएगा रिमूव और आर फोर हो जाएगा रेट, यानी कि मटेरियल रिमूवल रेट ये मेरा बढ़ता है और इसी के चलते मेरा जो टूल लाइफ है, टूल लाइफ वो क्या हो जाता है मेरा इंक्रीज कर जाएगा। इन केस ऑफ किस केस का बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जब ग्रेन साइज मेरा बड़ा रहेगा। ग्रेन साइज में अगर मेरा बड़ा रहा तो मटेरियल रिमूवल रेट जो रहेगा वो मेरा ज़्यादा या ज़्यादा रिमूव करेगा, तो इस बार इसका मतलब क्या है, मेरा टूल लाइफ बढ़ जाएगा। लेकिन अगर मेरा ग्रेन साइज स्मॉलर रहा तो मेरा टूल लाइफ घट जाता है, क्योंकि मटेरियल रिमूवल रेट जो है वो भी मेरा क्या हो जाता है, कम हो जाता है। यहाँ पे एम आर आर क्या हो जाता है, कम हो जाता है, इसलिए डिसएग्री किए, समझ गए होंगे। Next question, next question is talking, talking about the tool life is said to be over. मैंने बताया था आपको कि टूल लाइफ, किसी का जो टूल जो सिलेक्ट करते हैं हम लोग कटिंग टूल का, उसको खास खास कुछ प्रॉपर्टी हम लोग देखे थे, वो होना चाहिए तभी जाके कटिंग टूल में अच्छी तरह से कट कर पाएगा। वो ओवर कब हो जाता है, इट मीन्स उसके बाद वो कट नहीं कर पाएगा, मतलब फेल, फेल कर गया, फेलियर कर गया। क्या क्या रीजन है, तो यहाँ पे पहले बोला गया कि poor surface finish is obtain, यानी कि उससे मेरा क्या पता चलेगा भाई कट कर रहा तो देख रहे जो सरफेस फिनिश है वो काफ़ी उबड़ खबड़ आ रहा है, अच्छा नहीं आ रहा है। फिर बोल रहा है there is a sudden increase in cutting speed, इसका मतलब इंक्रीज मैं बताता हूँ, ठीक है, sudden increase in cutting force, a force and power consumption, यानी कि वो ज़्यादा पावर लगने लगा अचानक, और अगर सडन हम लोग, अ, फोर्स को इंक्रीज कर रहे हैं तभी मेरा सरफेस जो है फिनिश हो रहा है, या फिर कभी आपका इंक्रीज, इंक्रीज हो रहा है स्पीड, कभी घट जा रहा है, मतलब डिसकंटिन्यूटी देखने को मिल रहा है, और पावर कंजप्शन भी काफ़ी ज़्यादा ले रहा है, ये बोला गया। थर्ड में बोला गया ओवर हीटिंग।
Over heating and the fuming due to the heat of the friction start, यानी कि यहाँ पे और क्या क्या हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा हीट होने लग रहा है, कट करने के साथ बहुत ज़्यादा गर्म होने लग रहा है, और साथ ही साथ फ्रिक्शन काफ़ी हो रहा है। फ्रिक्शन यानी वाइब्रेशन के चलते वहाँ फ्रिक्शन काफ़ी जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखोगे ऑल ऑफ these हो गया इसका करेक्ट आंसर, यानी कि इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, डी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। सभी सही यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है। सरफेस फिनिश भी मेरा ख़राब मिलता है, मेरा पावर जो बहुत ज़्यादा लेता है, सडन लोड को भी आने लगता है, ठीक है। इसके अलावा मेरा फ्रिक्शन देखने को आ जाता है, ओवर हीटिंग होता है, तो सभी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट का आंसर दीजिएगा आप लोग, क्या बोल रखा है क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है कि the tool life is affected by, tool life किस पे अफेक्ट करता है, क्या डेप्थ ऑफ कट पे, क्या कटिंग स्पीड पे, क्या फीड रेट पे, क्या ऑल ऑफ these में। तो बिल्कुल सही, ऑल ऑफ these होएगा इसका करेक्ट आंसर। सभी चीज़ पे डिपेंड करता है, ठीक है, क्योंकि टूल लाइफ जो डेप्थ ऑफ कट अगर ज़्यादा देंगे तो टूल लाइफ इसका घट जाएगा। कटिंग स्पीड भी इंक्रीज करेंगे या डिक्रीज करेंगे तो बिल्कुल डिपेंड करता है, फीड रेट पे भी डिपेंड करता है। अच्छा हाँ, कभी कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन सबको अगर अरेंज करेंगे, अगर मैक्सिमम सबसे ज़्यादा इफेक्ट कौन करता है, maximum to minimum, maximum to minimum effect को कौन कौन सा करता है, उस रेस, उस अगर हम लोग अरेंज में सजाएंगे तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट कौन करता है। तो याद रखना अगर सबसे ज़्यादा इफेक्ट आपसे पूछेगा तो हो जाता है आपका कटिंग स्पीड। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कटिंग स्पीड सबसे ज़्यादा जो है वो अफेक्ट करता है टूल लाइफ को। इससे कम कौन करता है, कम आपका करता है फीड रेट। कौन करता है आपका फीड, यहाँ पे बोला गया फीड रेट पूरा हो जाएगा। एंड इससे कम कौन करता है आपका depth of cut, depth of cut. तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है कटिंग स्पीड, फिर आपका फीड रेट, फिर डेप्थ ऑफ कट, राइट। चलो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर वैसे, क्योंकि यहाँ पूरा इफेक्ट तो सब कोई करता है। ये आपको मैंने बता दिया कि अरेंज वाइज में सबसे ज़्यादा कौन इफेक्ट करता है, फिर और फिर कौन करता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। हम लोग देखे थे ना tool life, Taylor tool life जिसको कहते थे, टेलर टूल लाइफ क्या होता था आपका वी टी, ओके यही तो क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए पहले आप लोग इसको दीजिए। यहाँ बोला गया the relation between the tool life T in minutes में लेते हैं एंड जो कटिंग स्पीड भी लेते हैं वो क्या लेते हैं हम लोग एम पर मिनट में लेते हैं। ये बताइए क्या होता है, क्या वी पे power N divide by T is equal to हो जाता है सी, या फिर वी टी पे power N equal to C, या फिर वी पे power N T is equal to C, या फिर वी डिवाइड बाई टी पे power N is equal to C. क्या होगा करेक्ट आंसर बताइए। इतना टाइम आप लोग पॉज करके ले लीजिएगा। करेक्ट आंसर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, बी नंबर हो जाएगा। यहाँ पे सारा चीज़ मैं बता देता हूँ। वी आपको पता है, यहाँ तो बोल ही दिया, वी जो है वो क्या आपका कटिंग स्पीड है, कटिंग स्पीड, ठीक है, जिसको हम लोग किस में लेते हैं, एम पर मिनट में लेते हैं, ठीक है। इसके बाद आ जाता है टी, टी क्या है मेरा टाइम है, टाइम किस में लेते हैं, मिनट में लेते हैं। फिर आ जाता है एन, एन क्या है, ये आपका एक एक्सपोनेंट है, क्या है ये आपका एक्सपोनेंट है, एन एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट, और ये डिपेंड किसमें करता है, याद रखना ये टूल पे डिपेंड करता है और आपका वर्क पीस दोनों में डिपेंड करता है, ठीक है। बुक में गलत दिया कहीं देखिएगा क्वेश्चन किसी किसी में वर्क पीस नहीं बोलता, लेकिन ये डिपेंड टूल और आपका वर्क पीस दोनों में डिपेंड करता है एक्सपोनेंट। और एन का जो वैल्यू है अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग होता है। और सी क्या, सी आपका एक कांस्टेंट है, सी जो ये आपका कांस्टेंट है, कांस्टेंट वैल्यू है। अच्छा एन किसके लिए किसके लिए रहता है मैं बता दिया था पहले भी, अभी बता देता हूँ। अगर दो तीन चीज़ पूछता पहले पूछेगा एन, एन का वैल्यू जो है एच एस एस के लिए कितना होगा, यानी कि हाई स्पीड स्टील टूल के लिए कितना होगा। तो इसके लिए हाई स्पीड स्टील के लिए लेते हैं हम लोग 0.1 से लेकर 0.2 तक लेते हैं। अगर एन का वैल्यू आपसे पूछेगा कार्बाइड के लिए, कार्बाइड टूल के लिए, तो ये हो जाता है 0.2 से लेकर यानी कि 20 से लेकर 0.25 तक होता है। एंड एन का वैल्यू अगर आपसे पूछेगा सेरामिक के लिए, सेरामिक टूल के लिए, तो सेरामिक टूल के लिए जो एन का वैल्यू होता है वो होता है 0.4 से लेकर या फिर 40 से लेकर 0.55 तक। तो याद रखिएगा ये आपसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। एस एन का वैल्यू सबका आपको पूछ सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। नेक्स्ट आ जाता है मेरा सिक्स नंबर, आंसर कीजिएगा, देखिए बनाइए। बोला गया as the cutting speed increase the tool life, फिर से वही क्वेश्चन बोला गया, मैं इसको बता चुका हूँ। अगर बोला है, देखो ये सब क्वेश्चन प्रीवियस में बार बार पूछा गया इसलिए मैं यहाँ ला रहा हूँ। कटिंग स्पीड अगर मेरा बढ़ा देते हैं तो बढ़ाने के साथ टूल लाइफ जो मेरा घटता है या बढ़ता है, ये आपसे पूछा गया है। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्या यह सही है कि हम लोग कटिंग स्पीड को जब हम लोग बढ़ा देते हैं तो टूल लाइफ मेरा घट जाता है, करेक्ट है या नहीं है बताइए। तो ये बिल्कुल सही है, कटिंग स्पीड को बढ़ाने से मेरा टूल लाइफ घट जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से वही टेलर लाइफ का बात किया गया है, Taylor tool life. Taylor tool life में जो रिलेशन हो जाता है V T P power N equal to C, where T जो होता है वो टूल लाइफ होता है मिनट में, सी जो होता है वो कांस्टेंट हो जाता है, भी आपको पता है कटिंग स्पीड हो जाता है, एन आपका एक्सपोनेंट होता है। तो यहाँ पे बोल रहा कि एन जो है वो डिपेंड किस में करता है, the value of N depends upon, मैंने जस्ट अभी बताया था। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, पॉज करके। I hope अभी तक आप लोग दे दिए होंगे। तो इसका करेक्ट आंसर देखो यहाँ पे ए एंड बी दोनों हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो टूल लाइफ में भी डिपेंड करता है वर्क मटेरियल में। वैसे बुक में बात करें किसी किसी बुक में ओनली बोला गया है टूल मटेरियल, लेकिन टूल मटेरियल के अलावा कि इसके वर्क मटेरियल यानी कि वर्क पीस पे भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पे answer A and B both हो जाएगा, both is the correct answer, ठीक है। चलो मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया इन द रिलेशन, फिर से रिलेशन बात किया गया, इस रिलेशन का जो बात कर रहे हैं ये V T equal to N, V T पे power N equal to C, Taylor tool life. इसमें जो बोल रहा है एन फॉर कार्बाइड टूल, जैसे वो जस्ट मैंने कहा था ना कार्बाइड के लिए टूल के लिए बताया था, सेरामिक के लिए बताया था, और एच एस एस यानी कि हाई स्पीड स्टील टूल के लिए बताया था। तो बताइए कार्बाइड के लिए क्या होगा, कार्बाइड के लिए एन का वैल्यू क्या होगा, करेक्ट आंसर बताइए फटाफट, ये मैं बता दिया हूँ। तो कार्बाइड के लिए अगर आपको बोलेगा तो कार्बाइड के लिए क्या था जीरो पॉइंट टू जीरो से जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी कि बी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट बोला गया फिर से वही चीज़ बोला गया यहाँ पे question, the relation V T P power N equal to C, the value of N for the ceramic tool. अब यहाँ बोल रहा है सेरामिक टूल के लिए एल का एन का वैल्यू क्या होगा, यानी कि एक्सपोनेंट का वैल्यू क्या होगा। क्या 0.1 से लेकर 0.2 तक होता है, या फिर 0.20 से लेकर 0.22 तक, या फिर 0.25 से लेकर 0.4 तक, या फिर 0.40 से लेकर 0.55 तक। तो एन का वैल्यू सबसे मैक्सिमम होता है आपका किसका, सेरामिक का ही। तो सबसे मैक्सिमम यहाँ पे कहाँ दिख रहा है, डी नंबर में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर, 0.40 से 0.55 तक होता है। क्वेश्चन नंबर 10 एंड आज का लास्ट क्वेश्चन क्या बोला है यहाँ पे क्वेश्चन पे, in single point turning operation with a cementite. यहाँ पे हम बात करिए टूल सिग्नेचर का, टूल आपका जो टेलर, सॉरी टूल सिग्नेचर बोल रहे हैं, टूल लाइफ जो होता है टेलर का टूल लाइफ, टूल लाइफ से कुछ कुछ आपका आपका न्यूमेरिकल भी आ जाता है, इस टाइप का एक न्यूमेरिकल देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या बोला गया कि in the in single point cutting, in the black ले लेते हैं, in single point turning operation with a cementite carbide and steel combination having the Taylor exponent of 0.25। यहाँ पे टेलर एक्सपोनेंट दे दिया गया, यानी कि यहाँ पे एन का वैल्यू आपको दे दिया गया, एन का वैल्यू दिया है 0.25, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बोला गया है, if the cutting speed is half, यहाँ पे कटिंग स्पीड हाफ कर दिया गया, यानी भी का वैल्यू हाफ कर दिया गया है, ठीक है। दो चीज़ पता चल गया। तो बोला गया है कि tool life will be, tool life will become कितना हो जाएगा, यानी कि टूल लाइफ से बोला है, तो हम लोग चलो निकाल लेते हैं इसका क्या हो जाता है। फॉर्मूला आपको पता है, फॉर्मूला हो जाता है आपका V T P power N equal to constant, ठीक है। ओके, यहाँ पे क्या क्या दिया गया है, जो वेलोसिटी है उसका हाफ हो जा रहा है, यहाँ बोला गया था कटिंग, कटिंग स्पीड जो है वो हाफ हो गया है, यानी कि यहाँ पुट कर देंगे हम लोग हाफ, सिंपल। टाइम आपको पता करना है, ये तो बोला कि टूल लाइफ टाइम में हम लोग निकालते हैं वो कितना होगा, एन एक्सपोनेंट का वैल्यू कितना दिया, देखो एक्सपोनेंट 0.25 है तो पुट करेंगे 0.25 is equal to constant रहने देते हैं, चलो ठीक है। हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, तो टी को ये जो हाफ है उधर चल जाएगा तो इंटू में आ जाएगा, यानी कि T 0.25 is equal to हो जाएगा टू सी। एंड इसको हम लोग अगर देखेंगे और तोड़ेंगे तो टू फाइव को अगर हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई जाएगा हंड्रेड, यहाँ पे इसको काटेंगे तो वन बाई फोर आ जाएगा, right, is equal to two C, यानी कि क्या निकलेगा टी पे power one by four is equal to two C. अब बताइए एक चीज़, जब हम लोग लिखते हैं root under two is equal to मान लो ए लिखें, तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे टू पे पावर, इसको हम लोग डायरेक्ट रूट को हटाते हैं तो क्या लिखते हैं वन बाई टू कर देते हैं इज इक्वल टू ए, और जब रूट इधर चल जाता है तो यही वाला चीज़ चल जाता है टू इक्वल टू ए का स्क्वायर लिख सकते हैं, या फिर डायरेक्ट बोल सकते हो कि जो हाफ रहता है ये जो भी हाफ में रहेगा वो क्या हो जाता है मेरा टू पे, मान लो टू पे हाफ है इज इक्वल टू ए है, तो इसको आप लिख सकते हो कि two is equal to A पे पावर स्क्वायर, यानी जो ये हाँ डिवाइड में रहता है ये आ जाके यहाँ पे पावर में आ जाता है, जो वन बाई रहता है यहाँ पे पावर आ जाता है, समझ आया कि नहीं। उसी तरह इसको आप या तो डायरेक्ट यहाँ पे कर दो टी इक्वल टू ये जो फोर है ये टू पे पावर फोर सी आ जाएगा, या आप दूसरा तरीका यानी कि यहाँ पे क्या देखो टी इक्वल टू टू पे पावर फोर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, यानी कि सिक्सटीन टाइम मेरा टाइम जो है इंटू हो जाएगा, टूल लाइफ मेरा सिक्सटीन गुना बढ़ जाएगा। दूसरा तरीका आप ये भी कर सकते हो यहाँ से कि टी को आप लोग लिख सकते हो रूट अंडर फोर, ठीक है, ये भी कर सकते हो इक्वल टू टू सी, तो यहाँ से भी आप देखोगे तो टी इक्वल टू यहाँ पे टू पे पावर फोर आ जाएगा, समझ आया, किसी भी करो सोलह टाइम आ जाएगा, तो सिक्सटीन टाइम यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या आ जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन टाइम।
चलिए, कैसा वीडियो लगा जरूर आपसे बताइएगा। एंड चलिए आज का पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। आप लोग कमेंट करते नहीं हो, मैं हमेशा ये चीज़ बोलता हूँ। चलिए अब मैं नहीं बोलूँगा, आप लोग कमेंट करो नहीं करो, आई डोंट केयर। मेरा काम है आप लोग को बताने का, आप लोग करो, अच्छी बात है। ये देखो मैं डायरेक्ट पूछा हूँ, carbide tool tip usually have, ये मैं रेक एंगल से आपसे पूछा हूँ जो कि पढ़ा चुका हूँ बहुत पहले। तो यहाँ पे आपको question of the question for you में आंसर आपको करना है, कमेंट करना है, कमेंट में आपको आंसर करना है। बोला गया कि कार्बाइड जो टिप टूल होता है वो यूजुअली हैव, क्या पॉजिटिव रेक एंगल लेते हैं, नेगेटिव लेते हैं, या फिर नो रेक लेते हैं, या फिर नो रिलीफ एंगल लेते हैं, I mean negative relief angle लेते हैं। बताइए, जब हम लोग कार्बाइड, कार्बाइड का, कार्बाइड का जो टूल यूज़ करते हैं उसमें हम लोग कैसा रे, रेक एंगल लेते हैं, तो आपको इसको कमेंट करना है, ठीक है, कमेंट में करना आपको आंसर। वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा, लाइक कीजिएगा प्लीज़, आप लोग लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, इस चैनल को आपको कर लेना सब्सक्राइब ताकि सभी बच्चे को पता चले। एंड आप लोग हर ग्रुप में शेयर करो ताकि मैं आप लोग को मोटिवेशन मुझे मिले, क्योंकि ये सारे कोर्स जो मैं बता रहा हूँ, ये आपको मैं बता रहा हूँ आप लोग को, ये पचास हज़ार तक का अभी के टाइम पे जो बढ़ गया है रेट, वो पचास तक का मिलेगा। अगर आप नॉर्मली ले तो कहीं भी से भी, कहीं से भी मिनिमम, तो मिनिमम आपको कम से कम पंद्रह से लेकर बीस हज़ार तो आपको लग ही जाएगा, इतना आपको कोर्स का फी लगेगा। वो मैं आपको कर रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो फ्री ऑफ कॉस्ट में कर रहे तो आपको एटलीस्ट शेयर करना है, कमेंट करना है, लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप तक आपको शेयर करना है, ठीक है। और आप लोग कंटिन्यू देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको सिलेक्शन होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ को है वो पेड में काफ़ी महंगा होता है, मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, बट आप लोग को सपोर्ट चाहिए तभी जाके मैं ये सारी चीज़ को आप लोग को और पढ़ा पाऊँगा और मोटिवेट हो पाऊँगा। लेकिन आप लोग देखते नहीं हो, शेयर नहीं करोगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, राइट। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all. And channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, एंड व्हाट्सअप ग्रुप जो रहेगा और टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आप लोग को पता है जैसे कि लड़के लोग रहता है हेल्प ले सकते हैं, मेरे से ही पूछ सकते हो पेड कोर्स से रिलेटेड, आर एस में आर के से रिलेटेड, एंड वहाँ पे आपको पीडीएफ वगैरह भी मिल जाएगा। एंड इसके अलावा नीचे में दिया गया प्लेलिस्ट वगैरह आप जाके सारे वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, बाय बाय।
अगर आप कोई भी ए जे का तैयारी कर रहे हैं तो हमारे यहाँ दो कोर्स अवेलेबल है, एक फाउंडेशन कोर्स और एक प्लस कोर्स, दोनों हिंदी इंग्लिश में आपको मिलेगा बाइलिंगुअल। यहाँ पे कंप्लीट सिलेबस आपको कराया जाएगा क्वेश्चन डिस्कशन के साथ सब्जेक्ट वाइज। और साथ ही साथ हमारे यहाँ 9000 क्वेश्चन सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं फॉर Mechanical Engineering. यहाँ पे सारे सब्जेक्ट वाइज हम लोग क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और 9000 आपको क्वेश्चन सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। सारे चीज़ का पता करने के लिए व्हाट्सअप नंबर में आप इसके बारे में क्वारी पता कर सकते हो।